दोस्तों, आज तक आपने कई सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस का इस्तेमाल किया होगा, पर क्या कभी आपने ऐसा सोचा है कि आप अपना ही कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस बनाए, उसे अपने मन चाहे तरीके से कंट्रोल करें, अपने खुद के बनाए सॉफ्टवेयर से मशीनों को चलाए? अगर आपका जवाब हाँ है तो आपको Arduino के बारे में जान लेना चाहिए। तो क्या होता है Arduino, इससे कैसे इस्तेमाल करना है, इसे कैसे चलाते हैं, इससे हम क्या क्या कर सकते हैं, जानने के लिए ये वीडियो पूरा देख लीजिए। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है वीडी, आप देख रहे हैं VD tech enthusiast YouTube channel और आज हम बात करने वाले हैं Arduino के बारे में। अगर शॉर्ट में बताऊँ तो Arduino एक चीप कंप्यूटर है। इसका इस्तेमाल हम उस जगह कर सकते हैं जहाँ हमें एक कंप्यूटर टास्क करना है, लेकिन वहाँ पर हम एक पूरे कंप्यूटर को इन्वेस्ट नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल, एक डोर लॉक है जो पिन से अनलॉक होता है, तो वहाँ पर वो डाला हुआ पिन सही है या गलत ये चेक करने के लिए हमें एक कंप्यूटर की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन हम उस डोर में पूरे कंप्यूटर को नहीं घुसा सकते, तो इसलिए हम वहाँ पर एक Arduino use कर सकते हैं। हम Arduino के साथ एक कीपैड लगा देंगे जिससे हम पिन एंटर करेंगे। उसके बाद Arduino check करेगा ये पिन सही है या गलत। अगर पिन सही है तो Arduino lock से जुड़े हुए मोटर को ऑन कर देगा और डोर अनलॉक हो जाएगा। Arduino एक non engineering open source device है। नॉन इंजीनियरिंग का मतलब Arduino को सीखने के लिए आपको किसी भी इंजीनियरिंग या हायर एजुकेशन की ज़रूरत नहीं है। आप बड़े आसानी से Arduino को सीख सकते हैं। Arduino एक ओपन सोर्स डिवाइस है, इसका मतलब आप उसे अपने मनचाहे तरीके से प्रोग्राम कर सकते हैं। आप Arduino को प्रोग्राम कर कर ये बता सकते हैं कि आप कौन से इनपुट पर कौन सा आउटपुट चाहिए। Arduino का यूज़ करके आप बहुत सारे कमाल के कूल प्रोजेक्ट बना सकते हैं। आज इसे बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में यूज़ किया जाता है। चलिए हम Arduino के हिस्ट्री के बारे में जान लेते हैं। Arduino का आविष्कार 2005 में हुआ था, इटली के एक इंटरैक्टिव डिज़ाइन इंस्टीट्यूट में। इसे एक स्टूडेंट ने बनाया है। इसका हार्डवेयर डेवलप किया है हेर्नांडो बैरगन ने और इसका सॉफ्टवेयर डेवलप किया है डेविड ए मेलिस ने। Arduino को डेवलप करने वाली टीम जिस जगह पर Arduino का डिस्कशन करने के लिए बैठती थी उस जगह का नाम Arduino था और Arduino Italy के एक फेमस राजा का नाम था, इसीलिए इस डिवाइस का नाम Arduino रखा। चलिए Arduino के स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करते हैं। ये Arduino का uno version है।
यह Arduino का सबसे प्रचलित वर्जन है। Arduino पर आपको कुछ पिन्स दिखाई देंगे। अगर हम लेफ्ट साइड को देखेंगे तो हमें उस पर रीसेट पिन, उसके बाद 3.3 वाट, उसके बाद 5 वाट पिन, उसके बाद 2 ग्राउंड पिन और फिर लास्ट में Vin pin मिलती है। Vin pin Arduino को पावर देने के लिए इसका यूज़ होता है। उसके नीचे हमें एनालॉग पिन मिलती है। हमें Arduino के uno version पर 6 एनालॉग पिन मिलती है। राइट साइड को हमें 14 डिजिटल पिन मिलती है। इसका इस्तेमाल हम इनपुट्स और आउटपुट के लिए कर सकते हैं। Arduino को इनपुट देने के लिए हम अलग अलग टाइप के सेंसर्स को इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि motion sensor, light sensor, proximity sensor. और आउटपुट के लिए हम यूज़ कर सकते हैं LED, motor, buzzer. Analog pins और डिजिटल पिन्स के डिफरेंस के बारे में बात की जाए तो एनालॉग पिन 0 वोल्ट से 5 वोल्ट के बीच में कोई भी वोल्टेज दे सकती है, यानी कि एनालॉग पिन 1 वोल्टेज दे सकती है, 2 वोल्टेज दे सकती है, 3 दे सकती है, 4 दे सकती है और 5 दे सकती है। लेकिन डिजिटल पिन सिर्फ 0 वोल्ट और 5 वोल्ट यही दे सकती है। 0 और 5 के बीच में कोई भी वोल्टेज डिजिटल पिन नहीं दे सकती। डिजिटल पिन और एनालॉग पिन का ग्राफ कुछ इस तरह का आता है। अब हम बात करते हैं Arduino पर लगा हुआ माइक्रो कंट्रोलर। अगर एक कंप्यूटर है तो ऑब्वियसली इसके पास इसकी रैम, प्रोसेसर और स्टोरेज होना चाहिए। तो ये तीनों चीज़ें इसके माइक्रो कंट्रोलर में होती है। ये माइक्रो कंट्रोलर ही उसका प्रोसेसर है, यही उसकी रैम है और यही इसकी स्टोरेज है। इस माइक्रो कंट्रोलर का नाम है ATmega 328P। ये माइक्रो कंट्रोलर 28 पिन्स का है। इसकी मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी 20 मेगाहर्ट्ज़ है। ये 8 बिट प्रोसेसर है। इसके पास 1 KB EEPR ROM, इसका मतलब electronically erasable programmable read only memory. साथ ही साथ उसके पास 2 KB SRAM है और 32 KB की फ्लैश मेमोरी। चलिए अब बात करते हैं इस पर लगे LEDs का। इस पर एक आपको ऑन ऑफ LED दिखाई देगी। इससे ये शो होता है कि Arduino on है या ऑफ है। इसके साथ आपको दिखाई देगा TX और RX के पिन, TX और RX LED। TX मतलब ट्रांसमीटर और RX मतलब रिसीवर, जो पिन नंबर 0 और 1 पर है। इसके साथ एक और LED है जो पिन नंबर 13 को दिखाती है। एक कोने में हमें एक बटन दिखाई देता है, ये रीसेट बटन है। इसका इस्तेमाल Arduino को रीसेट करने के लिए होता है। इसका मतलब अगर हम इस बटन को दबाएंगे तो Arduino में डाला प्रोग्राम स्टार्टिंग से एग्जीक्यूट होना शुरू हो जाएगा। Arduino पर हमें एक USB port मिलता है। इसका इस्तेमाल Arduino को कंप्यूटर से कनेक्ट करने के लिए होता है। Arduino में प्रोग्राम डालने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। साथ ही साथ Arduino को पावर देने के लिए भी इसका इस्तेमाल होता है। हम पावर बैंक से Arduino को पावर दे सकते हैं। उसी के साइड में हमें एक और एक्स्ट्रा पावर देने के लिए एक पोर्ट मिलता है। हम 9 वाट की बैटरी से या फिर किसी एडेप्टर से Arduino को एक्स्ट्रा पावर दे सकते हैं। इसे 6 से 12 वोल्ट तक की एनर्जी देनी चाहिए। अगर हम 12 वोल्ट से ज़्यादा पावर इसे दे देंगे तो माइक्रो कंट्रोलर जल सकता है।
चलिए अब देखते हैं types of Arduino. Arduino board के काफ़ी सारे टाइप्स होते हैं। अलग अलग टाइप्स के प्रोजेक्ट में अलग अलग टाइप्स के बोर्ड यूज़ होते हैं। Arduino uno उनमें से एक फेमस Arduino board है। Arduino सीखने की शुरुआत हम Arduino uno से कर सकते हैं। अब बात करते हैं Arduino nano की। Arduino nano Arduino uno से काफ़ी छोटा होता है। जिस डिवाइसेस को हमें काफ़ी कॉम्पैक्ट और छोटा बनाना होता है उसमें हम Arduino nano का इस्तेमाल कर सकते हैं। Arduino nano में वही सेम माइक्रो कंट्रोलर होता है जो Arduino uno में होता है, लेकिन साइज़ उसकी छोटी होती है। Arduino uno में हमें 14 डिजिटल पिन मिलती है। Arduino nano में हमें 14 डिजिटल पिन्स और 8 एनालॉग पिन्स मिलती है। अब बात करते हैं Arduino mega की। Arduino मेगा की कैपेसिटी Arduino uno और नैनो से काफ़ी ज़्यादा होती है। Arduino मेगा का इस्तेमाल हमें कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट बनाने में होता है। कॉम्प्लेक्स डिवाइसेस और रोबोट्स बनाने में Arduino मेगा का यूज़ किया जाता है। Arduino मेगा की मेमोरी Arduino uno से काफ़ी ज़्यादा होती है। Arduino मेगा पर हमें ज़्यादा इनपुट आउटपुट पिन्स मिलते हैं। Arduino मेगा पर 54 डिजिटल पिन्स होते हैं और 16 एनालॉग पिन्स होते हैं। Arduino मेगा पर 8 मेगा 2560, Arduino मेगा पर 2560 माइक्रो कंट्रोलर होता है। Arduino इसके पास 4 KB static RAM होती है, 8 KB RAM होती है और 256 KB flash memory होती है। ज़्यादा मेमोरी होने की वजह से ये ज़्यादा बड़े प्रोग्राम्स को स्टोर कर सकता है। Arduino board के और भी अलग अलग टाइप्स होते हैं, जैसे कि Arduino micro, Arduino mini, Arduino zero, Arduino Due, Arduino Mo और Arduino Mo Pro। अब देखते हैं यूज़ ऑफ Arduino। Arduino का यूज़ कई तरह के इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस बनाने में होता है। हम Arduino से रोबोट बना सकते हैं। रोबोट का मतलब मैं यहाँ पर ह्यूमनाइड रोबोट की बात नहीं कर रहा। ह्यूमनाइड रोबोट बनाने के लिए Arduino की कैपेसिटी काफ़ी कम है। हम कुछ स्पेसिफिक टास्क करने के लिए छोटे छोटे रोबोट Arduino से बना सकते हैं, जैसे कि obstacle avoid robot, line follow robot या फिर कोई रोबोटिक आर्म। इसका इस्तेमाल बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक टॉयज बनाने में भी किया जाता है। Arduino को काफ़ी सारे सेंसर्स और मॉड्यूल्स मिलते हैं। इनका इस्तेमाल करके हम काफ़ी डिवाइसेस को बना सकते हैं। उम्मीद है आप Arduino को समझ चुके होंगे। यह इस चैनल का पहला वीडियो था। इस चैनल पर Arduino के साथ साथ और भी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड अलग अलग टाइप्स के वीडियो आने वाले हैं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। अगले वीडियो में हम देखेंगे Arduino को कैसे प्रोग्राम किया जाता है। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।